2024 के लोकसभा चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। उन नेताओं की लिस्ट लंबी होती जा रही है जो या तो अखिलेश का साथ छोड़ रहे हैं या फिर उनसे नाराज हैं। महान दल के नेता केशव देव मौर्य, सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी यानी सुभाषपा के ओम प्रकाश राजभर, राष्ट्रीय लोकदल के जयंत चौधरी, बीजेपी को छोड़कर सपा में आए स्वामी प्रसाद मौर्य और इसके बाद नंबर आता है अपना दल कमेरावादी की pallavi patel. ये सभी नेता इसी लिस्ट में शामिल हैं। हालांकि अभी स्वामी प्रसाद मौर्य ने सपा छोड़ी नहीं है। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि कैसे वो अभी बार्गेनिंग में लगे हुए हैं, लेकिन अब अपना दल कमेरावादी की pallavi patel के बयानों ने साबित कर दिया है कि अखिलेश यादव छोटे-छोटे दलों को अपने साथ जोड़कर रख पाने में फेल हो रहे हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि pallavi patel का दल भले ही छोटा हो, लेकिन वो यूपी की राजनीति में थोड़ा बहुत असर जरूर रखती हैं। 2022 का यूपी विधानसभा चुनाव उन्होंने अखिलेश की पार्टी सपा के साथ मिलकर लड़ा था। विशेष बात यह है कि 2022 के विधानसभा चुनाव में pallavi patel ने बीजेपी सरकार के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को 7000 से ज्यादा वोटों से हराया था। pallavi patel को 1,05,000 से ज्यादा वोट मिले थे, जबकि केशव प्रसाद मौर्य डिप्टी सीएम रहते हुए भी pallavi से पीछे रह गए थे। 2022 में सिराथू सीट पर हुए चुनाव में केशव प्रसाद मौर्य 1 लाख वोट भी हासिल नहीं कर पाए थे। हालांकि pallavi patel की अपनी पार्टी होने के बावजूद उन्हें यह चुनाव सपा के सिंबल पर लड़ना पड़ा था। इसकी वजह थी अखिलेश की वो रणनीति जिसमें वो किसी दल को तो अपना प्रत्याशी दे देते हैं और किसी दल को अपना सिंबल। जैसे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अखिलेश ने आरएलडी के टिकट पर कई अपने नेताओं को चुनाव लड़वाया, तो सिराथू सीट पर pallavi patel को समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़वाया गया। अब बात आती है कि pallavi patel अखिलेश से नाराज क्यों हैं और उन्होंने सपा को धमकी क्या दी है। pallavi patel नाराज हैं अखिलेश के उस फैसले से जिसमें उन्होंने उत्तर प्रदेश के पीडीए यानी पिछड़ों, दलितों और अल्पसंख्यकों की अनदेखी की है। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा के लिए समाजवादी पार्टी ने 3 उम्मीदवारों की जो लिस्ट जारी की है, pallavi patel को उस पर कड़ा ऐतराज है। pallavi patel ने कहा कि सपा पीडीए की बात तो करती है, लेकिन राज्यसभा में भेजने के लिए प्रत्याशियों को चुनते हुए सपा ने इस पीडीए का ध्यान नहीं रखा। मीडिया से pallavi patel ने कहा कि सपा की राज्यसभा उम्मीदवारों की लिस्ट पिछड़ों, दलितों और अल्पसंख्यकों के साथ धोखा है। pallavi patel ने यह ऐलान भी कर दिया कि वो सपा के राज्यसभा प्रत्याशियों के पक्ष में मतदान नहीं करेंगी। हालांकि जब उनसे पूछा गया कि क्या वो बीजेपी के प्रत्याशियों के समर्थन में वोट करेंगी, तो उन्होंने कहा कि वो सिर्फ सपा प्रत्याशियों को वोट नहीं देने की बात कर रही हैं।
लोकसभा चुनाव से पहले राज्यसभा चुनाव को लेकर सहयोगियों का विरोधी रवैया अखिलेश यादव के लिए बड़े खतरे का संकेत है। वैसे भी अखिलेश यादव की पार्टी पिछले चार बड़े चुनाव बुरी तरह हार चुकी है। 2014 का लोकसभा चुनाव, 2017 का यूपी विधानसभा चुनाव, 2019 का लोकसभा चुनाव और 2022 का यूपी विधानसभा चुनाव समाजवादी पार्टी अखिलेश की लीडरशिप में हारी है। उनके साथियों के एक एक कर दूर जाने की वजह से अब 2024 के लोकसभा चुनाव में भी उनकी पार्टी की नैया डूबने के आसार साफ दिखाई दे रहे हैं। अपना दल कमेरावादी की pallavi patel ने विरोध जताकर साफ बता दिया है कि अखिलेश यादव अपनी गलतियों से सबक लें और दूर जा रहे सहयोगियों की नाराजगी को दूर करें। pallavi का कहना है कि सपा वोट तो लेना चाहती है पिछड़ों, दलितों और अल्पसंख्यकों का और राज्यसभा भेजने के लिए चुन लेती है इन वर्गों से बाहर के लोगों को जो चलने नहीं दिया जाएगा। pallavi patel ने राज्यसभा चुनाव में जया बच्चन और आलोक रंजन को उम्मीदवार बनाए जाने पर नाराजगी जताते हुए यह भी कहा कि पीडीए का मतलब पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक के बदले बच्चन और रंजन बना दिया गया है। उन्होंने कहा कि वो बच्चन और रंजन को बिल्कुल वोट नहीं करेंगी। चूंकि pallavi patel सपा के टिकट पर विधानसभा की सदस्य बनी हैं, इसलिए उन्होंने कहा कि उन्हें अपनी सदस्यता की भी चिंता नहीं है। pallavi ने अपनी बात रखने के साथ साथ स्वामी प्रसाद मौर्य के प्रति सहानुभूति भी जताई। उन्होंने कहा कि मौर्य के साथ नाइंसाफी हो रही है। सपा के साथ गठबंधन के भविष्य पर उन्होंने कहा कि इसका फैसला अपना दल कमेरावादी की राष्ट्रीय अध्यक्ष कृष्णा पटेल करेंगी। हालांकि चर्चा यह भी है कि pallavi अपनी मां कृष्णा पटेल के लिए राज्यसभा की सीट चाहती थी, लेकिन मीडिया से बातचीत में उन्होंने इससे इनकार किया। राज्यसभा चुनाव का समय करीब आने के साथ ही पहले नौ विधायकों वाली आरएलडी के प्रमुख जयंत चौधरी ने झटका दिया, फिर स्वामी प्रसाद ने सपा के महासचिव पद से इस्तीफा दिया और अब pallavi patel ने सपा उम्मीदवारों को वोट से इनकार करने के बाद सपा के लिए राज्यसभा सीटों का गणित फेल होता नजर आ रहा है। सपा को अपने एक नेता को राज्यसभा भेजने के लिए सैंतीस एमएलए की समर्थन की जरूरत है, यानी तीन उम्मीदवारों के लिए 111 वोट चाहिए। लेकिन सपा के पास कुल विधायक 108 हैं, उनमें से भी pallavi ने वोट देने से इनकार कर दिया है। अगर जयंत की पार्टी सपा के साथ होती तो उसे नौ विधायकों का समर्थन मिल जाता और वो आसानी से अपने तीनों प्रत्याशियों को राज्यसभा में भेजने में कामयाब हो जाती। लेकिन जयंत चौधरी अखिलेश की चालबाजियों से नाराज होकर पहले ही एनडीए में जा चुके हैं। जयंत आप अपने नए गठबंधन के हिसाब से रणनीति बना रहे हैं। गुरुवार यानी 15 फरवरी को जयंत ने दिल्ली में पार्टी दफ्तर में अपने नौ विधायकों के साथ मीटिंग की। ये बैठक राज्यसभा प्रत्याशियों के लिए होने वाली वोटिंग को लेकर बुलाई गई थी।
रालोद अध्यक्ष जयंत चौधरी ने बैठक के बाद मीडिया से कहा कि राज्यसभा चुनाव को लेकर बैठक के लिए विधायकों को दिल्ली बुलाया गया था। जयंत ने कहा कि रालोद का हर विधायक पार्टी के स्टैंड के साथ है। जयंत के बयान से साफ है कि उन्होंने विधायकों को बता दिया है कि किस पार्टी के उम्मीदवारों के समर्थन में वोट नहीं करना है या किसे जिताने के लिए वोट करना है। जयंत के एनडीए में आने और सपा के खेमे में भगदड़ मचने के बाद अब राज्यसभा का चुनाव रोचक हो गया है। दरअसल यूपी से भरने वाली 10 राज्यसभा सीटों के लिए अब 11 प्रत्याशी हो गए हैं। समाजवादी पार्टी ने 3 कैंडिडेट उतारे हैं, जबकि बीजेपी ने 8 कैंडिडेट मैदान में उतारे हैं।